Hello dear students, welcome to unique classes of RightWay. Income and spending में आज आपकी है क्लास नंबर फिफ्थ। आज का टॉपिक डिसाइडेड है, लेकिन उससे पहले सबसे पहले लिखिए आप क्लास नंबर फिफ्थ और फिर प्रोसीड करेंगे। क्लास नंबर फिफ्थ, पिछले क्लास में मैंने क्या पढ़ाया था, कुछ देर के लिए मुझे उनको रिपीट करना होगा एक लिंक स्टैब्लिश करने के लिए। देखिए क्या बात हुई थी, मैंने सारे मल्टीप्लायर्स आपको सिखाए थे और मैंने कहा था कि अगर आपका इनकम में चेंज आता है, देखो तो सही, तो चेंज आने के दो वजह हो सकते हैं। बता सकते हो कौन कौन सा वजह हो सकते हैं? एक हो सकता है ऑटोनोमस एक्सपेंडिचर और दूसरा हो सकता है एमपीसी। याद है आपको? आपका इनकम डिपेंड करता है ऑटोनोमस एक्सपेंडिचर पे और एमपीसी पे। ऑटोनोमस एक्सपेंडिचर में अगर चेंज आएगा तो क्या फर्क पड़ेगा, कीपिंग द एमपीसी सेम। ये बातें पिछले क्लास में भी थी। एमपीसी में चेंज नहीं कर रहे हैं बल्कि ऑटोनोमस एक्सपेंडिचर में चेंज कर रहे हैं। तो मैंने कहा था कि अगर आप चेंज इन वाई करेंगे, चेंज इन ए करेंगे, अगर मान लो हंड्रेड रुपीज़ से आपने किया तो आपकी इनकम थ्री हंड्रेड से बढ़ गई। इसका मतलब बीच में एक फैक्टर है जो मल्टीप्लाई हो रहा है। इस फैक्टर का नाम क्या था? मल्टीप्लायर। और इसी मल्टीप्लायर को मैंने क्या कहा था? One upon one minus C, और इसकी वैल्यू क्या रखी थी मैंने? टेंटेटिवली थ्री रखी थी। यही मल्टीप्लायर है। और मैंने कहा था मल्टीप्लायर की वैल्यू मोर देन वन ही होगी, लेस देन वन होने का सवाल ही नहीं उठता है। मल्टीप्लायर की वैल्यू जीरो से ज़्यादा होगी, सॉरी एमपीसी की वैल्यू जीरो ज़्यादा होती है और वन से कम होती है, होती है ना? तो मल्टीप्लायर की वैल्यू वन से ज़्यादा होती है। ये सब बातें एग्जाम्पल के साथ साथ मैंने डिस्कस कर लिया था, पूरी बातें डिस्कस हो गई थी। और फिर मैंने कहा था आपको कि अगर आप इस तरह से लिखते हैं change in Y equals to change in A bar into one upon one minus M P C, अगर ये ए बार को आप इधर कर दें तो ये होता है one upon one minus M P C और ये आपका मल्टीप्लायर है। इसका मतलब मल्टीप्लायर की वैल्यू क्या हो गई? Delta Y upon delta A. ये मल्टीप्लायर है, delta Y upon delta A multiplier है। इससे साफ पता चलता है कि अगर आपने ऑटोनोमस एक्सपेंडिचर में एक रुपये का चेंज किया तो आपके इनकम में कॉरस्पॉन्डिंगली कितना चेंज होगा, यही मल्टीप्लायर कहलाता है। अगर एक रुपये का चेंज किया तो हो सकता है कि इनकम में थ्री टाइम्स चेंज हो जाए, तो इसका मतलब मल्टीप्लायर थ्री है। फोर टाइम्स चेंज हो, चेंज हो जाए तो मल्टीप्लायर फोर है। अगर आपके पास ये चीज़ है, ध्यान दीजिएगा, Change in Y upon change in A equals to one upon one minus C. इसमें से कोई भी तीन चीज है, सॉरी दो है, तो तीसरा आप निकाल सकते हो। अगर आपको ये भी दे रखा है तो भी निकाल सकते हो, इन दोनों में से दोनों दे रखा है तो ये सब भी निकाल सकते हो। इनका इस्तेमाल हम करते हैं एक फैक्टर से दूसरे फैक्टर निकालने में भी इसका इस्तेमाल हम कर सकते हैं। न्यूमेरिकली इसका यूज कर सकते हैं एक फैक्टर से दूसरे फैक्टर निकालने में। फिर मैंने कहा था कि ये जो मल्टीप्लायर है ये कॉमन नाउन है, कॉमन नेम है, इसके पीछे एक प्रेफिक्स जुड़ेगा और इसका नाम चेंज हो जाएगा। अगर मैं कर दूं, अगर मैं कर दूं delta Y upon delta C, तो ये हो जाएगा autonomous multiplier, autonomous consumption multiplier, जो कि सबसे कम एग्जामिनेशन में और कहीं भी यूज होता है। ये समझाने के लिए है। Delta Y upon change in T R, ये ट्रांसफर्स मल्टीप्लायर। बेटा जान इन सब के बारे में बात हो चुकी है ना, बात हो चुकी है। मल्टीप्लायर का नेमिंग मैंने क्या किया था, एक शॉर्ट नाम रखा था अल्फा। मल्टीप्लायर का शॉर्ट नेम रखा था मैंने अल्फा। और इस तरह से मैंने क्या समझाया था, change in Y upon change in C, ये भी होगा alpha. Change in Y upon change in I, ये भी होगा alpha. Change in Y upon change in G, ये भी होगा अल्फा। लेकिन change in Y upon change in G हम लिखते हैं तो बुक क्या करता है ना, उसको अल्फा जी नाम दे देता है। क्यों? गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर मल्टीप्लायर शो करने के लिए। अदरवाइज सिर्फ अल्फा से भी काम चल जाएगा आपका। चाहे आपको ऑटोनोमस कंजम्पशन एक्सपेंडिचर मल्टीप्लाई हो, प्लायर हो, या इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर हो, या गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर मल्टीप्लायर हो, हर जगह मल्टीप्लायर की का जो फॉर्मूला होता है वो सेम होता है, अल्फा ही होता है। लेकिन अगर मैं ट्रांसफर्स मल्टीप्लायर की बात करूं तो यहाँ थोड़ा चेंज हो जाता है, यहाँ पे सी से मल्टी मल्टीप्लाई हो जाता है एमपीसी से। क्यों होता है ये पिछले क्लास में डिस्कस कर चुका हूँ मैं आपसे। अगर टैक्स की बात करेंगे तो यहाँ भी सी से मल्टीप्लाई होता है, लेकिन सी के पीछे साइन कौन सा होता है, माइनस, माइनस अल्फा सी। अब मैं आपको इस क्लास में लेकर चलता हूँ, क्योंकि मैंने कहा था कि ये ग्राफ मैं अगली क्लास में फिर से बताऊंगा, तो जब बताऊंगा ही तो मैं क्यों डिस्कस करूं। लेकिन इस क्लास में जाने से पहले जो सबसे इंपॉर्टेंट बात मैं पूछना चाहता हूं वो मुझे जवाब दीजिए, तभी मैं इस क्लास में आगे बढ़ूंगा। वो क्या छोटी छोटी बात है। मल्टीप्लायर कॉमन होता है किस किस केस में? इन्वेस्टमेंट के केस में, ऑटोनोमस इसके केस में कंजम्पशन, और गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर केस में जो मल्टीप्लायर होता है अल्फा होता है, और उसकी वैल्यू क्या होती है, one upon one minus C. क्यों इतनी बार पूछते हो सर? इसलिए पूछता हूँ कि जब मैं न्यूमेरिकल करवाऊंगा तब इसका महत्व आप समझेंगे, इसकी इंपॉर्टेंस समझेंगे कि मैं क्या करवा रहा हूँ। मेरा मकसद है कि इतना ज़्यादा मैं क्लास में ही और चीख चीख के समझा दूं कि न्यूमेरिकल करते वक्त तो आपका पेन रुके ही ना, बिल्कुल मिनटों में करके दिखा दें आप न्यूमेरिकल्स। उसके बाद अगर मैं कहूँ आपको, मैं अलग से लिखता हूँ टैक्स मल्टीप्लायर, तो बताइए क्या होगा, जल्दी बोलिए। Tax multiplier minus C alpha, या यूँ कह लो कि minus one upon one minus C into C. मजा आ गया टैक्स मल्टीप्लायर। लेकिन ये टैक्स मल्टीप्लायर जानते हो किस केस में होता है? व्हेन टैक्स इज ऑटोनोमस। और ये बात मैं क्यों बोल रहा हूँ, देखना इसका कितना बड़ा महत्व है, कितना इंपॉर्टेंस है, क्योंकि टैक्स वेरिएबल भी हो सकता है। याद है कहा था कि नहीं कहा था? टैक्स इनकम का वेरिएबल भी हो सकता है, टी वाई भी हो सकता है। अभी मैं थोड़ा थोड़ा बोलना स्टार्ट किया क्योंकि जानता हूँ मैं कि अगली क्लास में ना पूरी क्लास टी वाई पे जाने वाली है, पूरी क्लास, इसलिए हल्का हल्का डोज मैं दे रहा हूँ आपको, ठीक है। तो ये तभी होगा टैक्स मल्टीप्लायर जब टैक्स ऑटोनोमस होगा। अब आपको लास्ट सवाल में पूछ रहा हूँ, ट्रांसफर्स मल्टीप्लायर बताइए क्या होगा? ट्रांसफर्स मल्टीप्लायर, ट्रांसफर्स मल्टीप्लायर होगा सी अल्फा, और इसके पीछे माइनस साइन मत लगा देना। ट्रांसफर्स के बढ़ने से लोगों के पास इनकम बढ़ती है तो कंजम्पशन बढ़ता है, ठीक है ना, तो अल्टीमेटली आपकी ओवरऑल इनकम भी बढ़ जाती है। ये ट्रांसफर्स मल्टीप्लायर। बस अब मुझे उस ग्राफ के बारे में बात करने दो जो ग्राफ पिछली क्लास में अनटच्ड रह गया था, और वो क्या है देखो, बहुत ही आराम से बहुत ही जल्दी मैं ग्राफ ड्रॉ करता हूँ तो कितना समझ में आएगा तुरंत ही। आप लोग भी साथ साथ ड्रॉ कीजिए, अगर बहुत जल्दीबाजी करेंगे तो बहुत लेट हो जाएगा समझने में, फिर मुझे बार बार समझाना पड़ेगा। ठीक है सर, अब आप मुझे बताइए कि मैं यहाँ क्या ड्रॉ करने वाला हूँ। 45 डिग्री लाइन हमेशा करता हूँ, नहीं करता? यस सर। ये क्या शो करता है? Y equals to A D. उसके बाद सर, हाँ, इसके बाद मैं करने वाला हूँ ए डी। यहाँ पे आप लिखना चाहें तो लिख दीजिए 45 डिग्री, ठीक है जी। उसके बाद यहाँ पे मैं ड्रॉ करूँगा एक क्या, एडी, एडी ड्रॉ करूँगा। एडी की वैल्यू क्या होती है बोलो? A bar plus C Y. मजा आ गया, A bar plus C Y. आप दो बच्चों की आवाज़ मैं बार बार सुन रहा हूँ, मेरे ख्याल से एक है आ, क्या नाम है, खंडेलवाल, क्या नाम है, भूमिका, और दूसरा किसका आवाज़ है, साहिल का है। और भूमिका खंडेलवाल मेरे ख्याल से राजस्थान जयपुर से है ना?
तो दिल्ली से है, ठीक है, बात करूँगा। वैसे मुझे फ़ोन करना भी था तुम्हें, मैंने फ़ोन किया भी था, लेकिन आप शायद पिकअप नहीं कर पाई होंगी। एनीवे तो A D equals to A bar plus C Y ठीक है। अब अभी जो एक किसका ना, साहिल था ना, साहिल बोल रहे थे ना? यस सर और बच्चे कहाँ हैं? और क्यों नहीं बोलते कुछ? और बच्चों को भी इन्वॉल्व होनी चाहिए। अगर आप क्लास में इन्वॉल्व होंगे ना तो आपको अच्छा समझ में आएगा। बोलने से, इन्वॉल्व होने से समझ में आता है, लोग अटेंशन सीख कर पाता है, टीचर का भी अपना भी अटेंशन दे पाता है और मज़ा आता है फिर। उसको इन्वॉल्व होना बोलते हैं। अगर इन्वॉल्व नहीं होंगे, सिर्फ सुनना ही है तो फिर तो रिकॉर्डेड भी सुन सकते हैं, क्या दिक्कत है फिर? तो आप क्लास में पार्टिसिपेट कीजिए। अब आपको मैं पूछता हूँ, मुझे बताइएगा कि ये जो दिख रहा है आपको यहाँ पे ओ, और ये पॉइंट रख लेता हूँ मैं ए, ये ओ ए को आप क्या कहोगे? ये ए बार, क्या बात है, ये ए बार है। कितनी बार मैं कह चुका हूँ, ये ए बार की वैल्यू क्या है सर? ए बार की वैल्यू है C bar plus C T R bar minus C T A bar bracket में plus I bar plus G bar plus N X bar. इतना बड़ा कुछ नहीं होता है, सब जानते हो, सेक्टर के हिसाब से होता है ये। अब मैं, मैं क्या करता हूँ कि मैं यहाँ पे इन्वेस्टमेंट को चेंज कर देता हूँ। इन्वेस्टमेंट को चेंज करता हूँ तो क्या होगा, ऑटोनोमस पोर्शन चेंज हुआ है ना, इसका मतलब है कि आपका जो एग्रीगेट डिमांड कर्व होगा वो शिफ्ट तो करेगा, लेकिन कैसे शिफ्ट करेगा वो? पैरेलली, पैरेलली शिफ्ट करेगा। ये मैंने पॉइंट कर दिया यहाँ पे बी। अब ये ए बी क्या है? Change in I. A B क्या है? Change in I. A B क्या है बोलो ना, चेंज इन आई। लेकिन मैं अगर पूछूं ओ, लेकिन मैं पूछूं ओ बी क्या है तो क्या कहोगे? कहोगे सर ए बार अब प्लस चेंज इन आई, और क्या है, और क्या हो सकता है? ओ बी क्या हो सकता है? A bar plus change in I, मानते हो? लेकिन मैं सिर्फ बात कर रहा हूं यहाँ पे ए बी का। ए बी, ए बी मतलब क्या? ए मतलब चेंज इन आई। मैंने चेंज इन आई क्यों लिखा? क्योंकि मैंने इन्वेस्टमेंट में चेंज किया। मैं गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर में भी चेंज कर सकता था। जनरली दो ही चीज़ में चेंज होता है, ये ध्यान रखना, इन्वेस्टमेंट एंड गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर में चेंज करके ज़्यादातर सवाल पूछा जाता है, अदरवाइज चेंज किसी में भी कर लो आप। तो क्या हुआ कि आपका एग्रीगेट डिमांड कर्व आपका क्या बन गया, मुझे बताइए ना क्या बन गया। पिछले क्लास में मैं लास्ट सेशन में इसको समझाने की कोशिश करी थी, हौच पौच हो गया था, इसलिए मैं आज बहुत आराम से समझा रहा हूँ। बताओ क्या होगा यहाँ पे एडी?
बोलो ना एडी क्या होगा? सर ए बार होगा और प्लस सी वाई होगा, लेकिन फ़र्क होगा। यहाँ पे ये वन है, ये भी ए डी वन है, यहाँ पे ये टू है और ये भी टू है। A D two equal to क्या हो गया? A bar two plus C Y A D one equal to क्या हो गया? A bar one plus C Y देखते हो सी वाई में मैंने कोई चेंज नहीं किया है। सी वाई मतलब एमपीसी में यहाँ पे कोई चेंज नहीं हुआ। एमपीसी ये एमपीसी है ना, इसमें कोई चेंज नहीं हुआ। दोनों जगह सेम है। एमपीसी सेम है मतलब क्या स्लोप सेम है? मैंने कई बार पिछले क्लास में बात करी थी, एक बार फिर से बोलता हूँ slope of slope of aggregate demand curve क्या होगा? बोलो ना सी होगा एमपीसी होगा। मैंने पिछले क्लास में कहा था कि आप अगर लीनियर इक्वेशन जानते हैं तो क्या होता है? एम एक्स प्लस सी होता है। इसमें एम क्या है? स्लोप है। और यहाँ अगर बात करो तो ए डी इक्वल टू क्या है? ए डी इक्वल टू है आ, क्या? सी वाई प्लस ए बार। तो यहाँ सी क्या है? ये भी स्लोप है। आप चाहो तो चेंज के तरीके से भी स्लोप निकाल सकते हो। Change in A D upon change in Y तो अपने आप आपको स्लोप आ जाएगा। मान गए स्लोप है, स्लोप में चेंज किया नहीं। अगर स्लोप में चेंज नहीं होगा तो एग्रीगेट डिमांड कर्व शिफ्ट करेगा पैरेलली। मानते हो ना? ये कहने की बात है क्या? सब जानते हैं। If slope remains constant then aggregate demand curve shifts parallelly. मैंने पैरेलली शॉर्ट में लिख दिया ये। शिफ्ट्स पैरेलली, ऊपर भी शिफ्ट कर सकता है, नीचे भी, इंक्रीज भी कर सकता है, डिक्रीज भी कर सकता है, लेकिन मैंने यहाँ पे इंक्रीज किया है। बहुत सही बात, बहुत सही बात यहाँ तक हो गई है। मान गए यहाँ तक? इस बात को समझ गए? कोई भी सवाल करने के लिए, इवन इस यूनिट के बाद, इस चैप्टर बाद जो नेक्स्ट चैप्टर आएगा उसमें भी ये ग्राफ बहुत इंपॉर्टेंट है। यस सर, अब क्या करना है? अब एक काम करता हूँ, मैं यहाँ पे लिखता हूँ एक वाई वन और एक क्या लिखता हूँ वाई टू। मज़ा आ गया वाई टू। आज स्लो हो रहा है तो मैं स्लो ही पढ़ाऊंगा, आज मैं जानबूझ के स्लो पढ़ा रहा हूँ आज, मुझे पता नहीं यहाँ इंपॉर्टेंट है। ये वाई वन है और ये क्या वाई टू है। एक लाइन मैं यहाँ पे भी ड्रॉ कर देता हूँ। बताइए इसको क्या बोलेंगे हम? चेंज इन वाई बोलेंगे ना, बोलेंगे चेंज इन वाई। आप चाहो तो मैं नेमिंग कर दूं इसको, ओ ए बी कर दिया तो इसको मैं करता हूँ सी डी, इसको कर देता हूँ मैं डी ई कर देता हूँ, चलो कुछ भी नाम रख दो क्या फर्क पड़ता है, डी कर देता हूँ और इस पॉइंट करता हूँ डी ई एफ। मज़ा आ गया।
ओ गॉड, पूरा इरेज हो गया, I am sorry, पूरा इरेज ही हो गया। चलो चलो जल्दी से बनाना पड़ेगा फिर से, इरेजर बटन दब गया, पूरा इरेज हो गया। चलो ठीक है, जल्दी देख लो बच्चे। दूसरा क्या है, एडी वन है। जस्ट आपको आप लोग बना लीजिए, ये टेक्नोलॉजी का एडवांटेज है तो कभी कभार डिसएडवांटेज भी है, क्या कर सकता हूँ इसमें। ये हो गया आपका एडी वन, बिल्कुल सही बात। और ये हो गया आपका वाई वन, और ये हो गया आपका एडी टू पैरेलली, बिल्कुल सही बात। हाँ, और ये हो गया आपका वाई टू। ये डी ई हो गया क्या आपका, बोलो, चेंज इन वाई हो गया, डी हो गया चेंज इन वाई, और मैंने डी ई एफ इसको एफ रखा था, very good, D E F. आगे सब कुछ सामने, ठीक है बच्चे, जल्दी बताओ। यस सर। अब एक छोटी सी बात पूछता हूँ, आप मेरे को बताइएगा, टेंथ क्लास में ले जा रहा हूँ आपको, ट्रायंगल डी ई एफ के बारे में आप क्या समझते हैं, ये क्या ट्रायंगल है, कैसा ट्रायंगल है ये? इसका ये एंगल 90 डिग्री है, तो राइट एंगल ट्रायंगल तो है ही, लेकिन कुछ और भी समझ सकते हैं इसके बारे में क्या आप? एक बात और समझ सकते हैं कि सर इसकी जो ये एंगल होगी ना, ये एंगल क्या होगी, ये एंगल क्या होगी, ये एंगल क्या होगी, ये एंगल, ये मैं इसके इस एंगल के बारे में बात कर रहा हूँ, ये एंगल, ये ये एंगल कितनी होगी बताइए जल्दी से, 45 डिग्री। पता है क्यों? टेंथ क्लास याद है, कॉरस्पॉन्डिंग एंगल से ये, ये, ये कॉरस्पॉन्डिंग एंगल से, ये अगर 45 डिग्री है तो ये भी 45 डिग्री होगी, और अगर ये 45 और ये 90 है तो ये कितना होगा, 45 होगा। इसका मतलब इसको क्या बोल सकते हैं, आइसोसेलेस राइट एंगल ट्रायंगल बोल सकते हैं, आइसोसेलेस राइट एंगल्ड ट्रायंगल बोल सकते हैं। आइसोसेलेस ट्रायंगल की खास बात क्या होती है, टू साइड्स इक्वल होती है। आइसोसेलेस ट्रायंगल खास बात होती है, टू साइड्स इक्वल होती है। इसका मतलब यहाँ ये हो गया कि डी ई इक्वल्स टू क्या हो गया? ई एफ़ हो गया। D equals to E F हो गया। अगर D equals to E F है, आप में से कोई दूसरा बच्चा बोलेगा इन दोनों को छोड़ करके D equals to E F है तो डी ई कितना है? चेंज इन वाई है तो ई एफ़ भी क्या हो गया? चेंज इन वाई हो गया। तो क्या मैं यहाँ पे भी लिख सकता हूँ change in Y E F को? ई एफ़ को क्या लिख सकता हूँ मैं? चेंज इन वाई लिख सकता हूँ ना? बोलो ना। ई एफ़ भी क्या चेंज इन वाई और ई एफ़ के साथ साथ एक पॉइंट रखता हूँ यहाँ ग्रीन कलर में जी रखता हूँ मैं। आप मुझे बताइए कि एफ़ जी क्या है? एफ़ जी क्या है? मैं आपसे पता है किसके बारे में पूछ रहा हूँ? मैं आपसे पूछ रहा हूँ इस एफ़ जी के बारे में, ये क्या है? एफ़ जी क्या है? बोलो क्या है? क्या बोल क्या बोला अभी? Please change in I of course change in I ये चेंज इन आई है, ये चेंज इन आई है F G change in I ये और ये सारे पैरेलल है, ये हर जगह चेंज इन आई दिख रहा है, हर जगह चेंज इन आई है, जहाँ भी जो हर जगह चेंज इन आई है तो ये चेंज इन आई है। अब एक और छोटी सी बात पूछता हूँ ई एफ़ में और एफ़ जी में कौन बड़ा है? E F is what E F is more than E F is more than F G E F is more than more than F G का मतलब क्या हुआ? कि change in Y is more than change in I मेरी मजबूरी थी कि मुझे इस ग्राफ के बगल में लिखना था ये चीज़। लिख दिया देखो यहाँ पे इसको लिख लीजिएगा। इसको मैं बॉक्स में डाल देता हूँ ये। पूरी बात को। पूरी बात ये बॉक्स में, ये पूरा एक चीज़ है ये यहाँ से यहाँ तक। सारा एक कॉन्सेप्ट है। बॉक्स में आ गया। मान गए बच्चे? ऐसा तो होना ही था ना भाई, जितनी हमारी इन्वेस्टमेंट में चेंज हुई है, इनकम में उससे ज़्यादा चेंज हुई है, यही तो मुझे साबित करना है। जितनी हमारी इन्वेस्टमेंट में चेंज हुई है, इनकम में उससे ज़्यादा चेंज हुई है, क्योंकि मैं देख पा रहा हूँ कि यहाँ पे एफ़ जी क्या है, इन्वेस्टमेंट है, और यहाँ पे एफ़ ई क्या है, इनकम है, तो इनकम में ज़्यादा चेंज हुई है। अगर इनकम में ज़्यादा चेंज हुई तब यहाँ देखो, इसका मतलब है कि मुझे अगर इनकम को इन्वेस्टमेंट के बराबर करना है तो यहाँ पे कुछ ना कुछ रखना पड़ेगा। क्या रखना पड़ेगा? मल्टीप्लायर। और मल्टीप्लायर क्या होगा? अल्फ़ा होगा। इसका मतलब है कि अगर ये ज़्यादा है और ये कम है तो ये बराबर तभी हो सकता है जब इसको मल्टीप्लाई करें। किससे मल्टीप्लाई करें? मल्टीप्लायर से। और मल्टीप्लायर की वैल्यू क्या है? अल्फ़ा है। और वही क्या है? One upon one minus C है।
तो आपने सर इस ग्राफ के मार्फत से, इस ग्राफ के हेल्प से क्या सिखाना चाहा? मैंने इस ग्राफ के हेल्प से ये सिखाना चाहा कि बेटा जान देखो कि जितनी आपकी इनकम चेंज हो रही है उससे कम इन्वेस्टमेंट में चेंज हुई है, मतलब कम इन्वेस्टमेंट करने से भी आपकी इनकम ज़्यादा हो रही है। उस केस में अगर इक्वल करना पड़ेगा तो इन्वेस्टमेंट में मल्टीप्लायर से मल्टीप्लाई करोगे, मतलब investment into multiplier equal to क्या होगा, चेंज इन इनकम आएगा। मान गए? अच्छी बात ही ना, बताओ अच्छी बात ही ना? आई बात समझ में आपको? जल्दी बोलो। यस सर, लिख लिया इसको। इसको तो मैंने बड़े आराम से कराया, बड़े आराम से कराया, तो आपको पूरा लिखने का मौका था, आपको पूरा लिखने का मौका था, पूरा लिखने का मौका था। फिर भी मैं थोड़ा सा रुक जाता हूँ, आप इसको लिखिए। मैं जानबूझकर रुका हुआ हूँ आज, स्लो हूँ आज, अपनी आदत से विपरीत। मैं बहुत ही फास्ट बोलता हूँ, लेकिन आज मैं रुका हुआ हूँ। लिखिए, जल्दी ड्रॉ कीजिए बड़े आराम से। ये छोटे छोटे नॉलेज को इकट्ठा कीजिए, फिर देखना कितना मजा आएगा। यहीं तक नहीं, अगले सेमेस्टर तक मजा आने वाला है। यस सर, लिख लिया। अगर आपने सब लिख लिया होगा तो फिर आप आइए हेडिंग लिखिए, working of the multiplier, working of the multiplier. Multiplier आखिर वर्क कैसे करता है, working of the multiplier, multiplier कैसे काम करता है, कैसे काम करता है इसके बारे में जानिए। ठीक है जी। मल्टीप्लायर कैसे वर्क करता है इसके बारे में ज़्यादा बोलने से अच्छा है कि मैं एक एग्जाम्पल लेता हूँ, उसके थ्रू आपको समझाता हूँ। यहाँ सबसे पहले लिखिए राउंड, फिर लिखिए आप इंक्रीज इन राउंड है, फिर लिखिए इंक्रीज इन डिमांड, मतलब लिखता हूँ मैं चेंज इन एडी और उसको ऊपर कर देता हूँ, इसका मतलब इंक्रीज इन डिमांड हो गया। फिर मैं लिखता हूँ change in aggregate supply, aggregate production, उसको ऊपर करता हूँ, मतलब इंक्रीज हो रहा है। फिर मैं करता हूँ change in income, change in Y ऊपर कर देता हूँ। फिर मैं लिखता हूँ चेंज इन टोटल इनकम, इसको भी ऊपर, ऊपर का एरो में दिखा रहा है, मतलब क्या इंक्रीज दिखा रहा है। अब मान लीजिए क्या हुआ राउंड वन में, क्या हुआ राउंड वन लिखिए यहाँ पे वन राउंड, पहला राउंड में क्या हो रहा है देखिए, आपका मान लो कि आपने ऑटोनोमस एक्सपेंडिचर में चेंज किया, चेंज इन ए बार किया कि नहीं किया? ऑटोनोमस एक्सपेंडिचर में आपने चेंज किया, इसका मतलब change in A bar. Autonomous expenditure के कौन से कंपोनेंट में चेंज किया उससे फर्क नहीं पड़ता, बस चेंज किया, चेंज इन ए बार। अगर आपने चेंज इन ए बार किया तो इसका मतलब डिमांड आपकी इतनी सी बढ़ गई होगी। भाई मेरे पॉकेट में लाख रुपया, मैं लाख रुपया मार्केट में जाकर खर्च कर रहा हूँ तो मेरी डिमांड इतनी बढ़ गई, एग्रीगेट डिमांड आपकी बढ़ गई चेंज इन ए बार से। अगर डिमांड बढ़ी तो साथ साथ सप्लाई भी बढ़ी चेंज इन ए बार से, सप्लाई बढ़ी तो साथ साथ इनकम भी बढ़ी चेंज इन ए बार से, और टोटल इनकम भी बढ़ी चेंज इन ए बार से। मानते हो बात को? अगर कोई बंदा मार्केट में एक लाख रुपया और इन्वेस्ट कर रहा है तो एक लाख से डिमांड बढ़ रही है, कहीं ना कहीं वो पैसा जाके मार्केट में किसी न किसी का इनकम बन रहा है, तो इनकम भी बढ़ रहा है। नहीं मानते हैं? आप जो पैसा खर्च करते हो किसी न किसी का इनकम बन जाता है। तो ये हो गया। आइए अब सेकेंड राउंड देखिए क्या कहता है। आप ये बताओ कि अगर बंदे की इनकम बढ़ेगी, सुन रहे हो मेरी बात, बंदे की इनकम बढ़ेगी तो आप जानते हो ना कि बंदा सारा इनकम कंज्यूम नहीं करता, कुछ तो कंज्यूम करता है ना। कितना कंज्यूम करता है? जितना बंदे की एमपीसी है, जितनी एमपीसी है। तो सेकेंड राउंड में वो कितना कंज्यूम किया होगा, कितना खर्च किया होगा? खर्च किया होगा C into change in A bar से, नहीं किया होगा? सेकेंड राउंड में वो C into change in A bar से खर्च किया होगा, C into change in A bar से। मानते हो? अरे बाबा क्यों नहीं समझते हो? मैंने एक लाख रुपया मार्केट में इन्वेस्ट किया, तुम्हारे पास वो पैसा गया, तुम्हारा वो इनकम बन गया, तुम अब क्या करोगे, उस पैसे को लेकर मार्केट में जाओगे, क्या सारा का सारा एक लाख रुपया मार्केट में खर्च कर दोगे? नहीं। तुम्हारा एमपीसी मान लो एटी परसेंट है तो एटी थाउजेंड खर्च कर दोगे, बीस हजार तो सेव कर लोगे। तो कितना खर्च किया आपने? सी इंटू ए बार। जितना आपने खर्च किया उतने से एग्रीगेट डिमांड बढ़ गई, एग्रीगेट डिमांड बढ़ी तो उतने से फिर क्या होगा, उतने से फिर हमारी इनकम भी, एग्रीगेट सप्लाई भी बढ़ गई, उतने से हमारी फिर इनकम भी बढ़ गई, और हमारी टोटल इनकम में कितना इंक्रीज हो गया? चेंज इन ए बार plus C into change in C, sorry change in A bar plus C into change in A bar. Sir ये टोटल इनकम क्या चीज़ है? ये पहले राउंड का इनकम था और दूसरे राउंड में टोटल इतना चेंज हुआ दूसरे राउंड में। सर ये दोनों में समझ नहीं आ रहा ये क्या चीज़ है। अरे बाबा ये, ये जो है ना, ये हर राउंड का इंडिविजुअल चेंज है, ये जो है हर राउंड का इंडिविजुअल चेंज है। मैं ये यहाँ जो लिख रहा हूँ हैशटैग, ये हर राउंड का इंडिविजुअल चेंज है और ये सब राउंड का मिलाकर टोटल चेंज है।
समझ रहे हो मेरी बात को? यस सर। अब आपके सेकेंड राउंड में कितनी इनकम की चेंज हुई? इतनी। सेकेंड राउंड में जितनी इनकम की चेंज हुई है उसका कुछ पोर्शन आप फिर से खर्च करोगे, नहीं करोगे बताओ? जितना पिछले राउंड में आपका इनकम बढ़ता है उतना उसका सर्टेन एमपीसी आप अगले राउंड में खर्च करते हो। तो यहाँ क्या करोगे? यहाँ करोगे C into C into change in A bar. नहीं करोगे बताओ? C into C into change in A bar करो नहीं करोगे बताओ? क्योंकि सेकेंड राउंड में आपका इनकम इतने से बढ़ा, अब इस इनकम को मल्टीप्लाई कर दो एमपीसी से तो उतना आप खर्च करोगे, क्योंकि जितनी इनकम आपकी बढ़ती है उसको मल्टीप्लाई एमपीसी से करोगे तो उतना अमाउंट आप एक्सपेंडिचर कर रहे हैं, कंज्यूम कर रहे हैं। मानते हैं बच्चे? तो मैं अब क्या करूंगा, मैंने आपको समझाने के लिए इतना इसको लिखा है, लेकिन अदरवाइज मैं यहाँ क्या करूंगा, यहाँ सिंपल कर दूंगा C square into change in A bar. अरे बाबा और सब बच्चे कुछ नहीं बोल रहे हैं, कोई बात नहीं, ठीक है जी, ज्वाइन कर लिया आप लोग। तो सेकेंड राउंड में क्या हुआ, देखो C square into change in A bar, इतने से आपकी एग्रीगेट डिमांड बढ़ गई और उतने से ही आपकी एग्रीगेट सप्लाई भी बढ़ जाएगी और उतने से फिर आपकी इनकम भी बढ़ जाएगी और टोटल इनकम में क्या होगा, अब इतना हो जाएगा change in A bar plus C into change in A bar plus C square into change in A bar. मान गए जी? अगर मैं यहाँ पे, यहाँ पे एक काम करूं, चेंज इन ए बार को कॉमन ले लूं तो ये आ जाएगा one plus C plus C square. मानते हैं? ये चीज, ये आपका सिलसिला चलता रहेगा, ये सिलसिला आपका चलता रहेगा। ये कौन सा राउंड था आपका? ये आपका थर्ड राउंड था। ये सिलसिला आपका चलता रहेगा एनथ राउंड तक। मैं कितना दिखा दूं आपको, ये चलता रहेगा, कभी रुकेगा नहीं। तो एनथ राउंड में जाके क्या होगा? कुछ नहीं होगा। ये अल्टीमेटली क्या होगा, यहाँ पर टोटल कितना चेंज होगा, देखो change in A bar into one plus C plus C square plus C cube dot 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 C N. नहीं होगा बताओ, ज़्यादा जाएगा। मानते हो? बोलो ना। यस सर। और आप जानते हैं आपकी इनकम में टोटल इतनी चेंज हुई है, और आप जानते हो टोटल चेंज हुआ कहाँ से है? इनिशियली तो आपने इतना ही पैसा लगाया था, इनिशियली तो आपने इतना ही लगाया था, इनिशियली आपने शुरुआत में आपने इतना ही लगाया था, वो पैसा, वो इन्वेस्टमेंट मार्केट में कई राउंड घूमते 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 हमारे इनकम को यहां तक पहुंचा दिया।
यहाँ तक पहुँचा दिया। और ये कितना ज़्यादा तक पहुंचाएगा, ये सारा चीज़ अल्टीमेटली इस पर भी डिपेंड करता है कि आपका एमपीसी कितना है। क्योंकि जितना एमपीसी होगा उसी हिसाब से आप कंज्यूम भी करोगे, उसी हिसाब से इनकम भी बढ़ेगी। लेकिन हमारा सारा का सारा इनकम जो है, सो इतना से बढ़ गया। मान गए बच्चे? जल्दी बोलो। बताता हूँ बताता हूँ। जस्ट अ मिनट ठीक है, पूछो क्या डाउट है। वो तो देखो ना, वो तो सी एन माइनस वन ले लोगे तो फिर अगला टर्म सी एन हो जाएगा। नहीं समझे आपको? वो तो डिपेंड करता है ना कहाँ तक कहाँ तक ले जा रहे हो उस पर डिपेंड करता है। आप ये कहना चाह रहे हो ना कि फ़र्स्ट राउंड में अगर मान लो वन नहीं था, सी नहीं था, तो लास्ट राउंड में सी एन माइनस वन होगा, ये नहीं कहना चाह रहे हो ना? ठीक है, कोई बात नहीं, सी एन माइनस वन कर लो। लेकिन ये मैथमेटिकल बातें मैं आपने सुधार कर दिया, ठीक किया, लेकिन इतना तक मुझे नहीं जाना था। लेकिन बस मुझे एक छोटी सी बात आपको पूछना था यहाँ पे, क्या आपने कभी ये चीज़ देखा है? ये क्या चीज़ है? पहले मैं और सब बच्चों को बोल दूँ उन्होंने क्या क्या सुधार करवाया है कि पहले वाले पॉइंट में सिर्फ़ वन था, सी सेकेंड राउंड से स्टार्ट होता है, इसलिए अगर एनथ राउंड होगा तो यहाँ एन माइनस वन होगा, ये कहना चाह रही है। इससे ज़्यादा विशेष फर्क नहीं पड़ेगा। अल्टीमेटली क्या आपने इस इस चीज़ को कहीं देखा है, कहीं एक्सपीरियंस किया है मैथमेटिक्स में? क्या चीज़ है ये? क्या चीज़ है ये? ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन में है, और ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन में इन सब का समेशन क्या होता है बताइए? चेंज इन ए बार, इसका समेशन क्या होता है? One upon one minus C. मैं ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन में इसको डिराइव करके नहीं सिखाऊँगा, लेकिन आपको पता होगा ये चीज़ कि अगर one plus C plus C square plus C cube dot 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 C N minus one यहाँ तक जाएगा, ये ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन है और इसका समेशन होता ही है one upon one minus R. पढ़ा होगा आपने शायद ये चीज़, पढ़ा नहीं पढ़ा है? याद है? भूल गए? याद है? तो आपने आपने इस तरीके से भी देखा, इसका मतलब है कि आपकी जो इनकम में चेंज होगी वो इसके बराबर है। और यही चीज़ क्या था? यही चीज़ आपका मल्टीप्लायर था, याद है? यही आपका यही आपका मल्टीप्लायर भी था। तो आपने क्या देखा? इस तरीके से भी मल्टीप्लायर को डिराइव किया जा सकता है और इस तरीके से भी वर्किंग ऑफ़ मल्टीप्लायर को समझा जा सकता है। मान गए बच्चे? जल्दी बोलो, मान गए? क्या ये इंपॉर्टेंट नहीं था समझने के लिए? अब आपके दिमाग में आ गया ना? अगर नहीं समझे तो ऐसे समझो प्रैक्टिकली। कोई बंदा मान लो, चलो ना एक सवाल भी यहाँ दे रखा है, उसको भी देख के समझाता हूँ मैं आपको। देखो एक सवाल भी दे रखा है, उसको समझाता हूँ। सवाल क्या दे रखा है कि मान लो कि एक बंदा क्या करता है, मार्केट में इनिशियली इंजेक्ट करता है। आपने पढ़ा होगा स्कूल लेवल पे कि इन्वेस्टमेंट होता है इंजेक्शन और सेविंग्स होता है लीकेजेस। पढ़ा कि नहीं पढ़ा है? इंजेक्ट करता है मतलब मार्केट में डालता है पैसा, मतलब इन्वेस्ट करता है। कितना इन्वेस्ट कर रहा है? हंड्रेड करोड़। और मान लो वहाँ एमपीसी कितनी है? एमपीसी है पॉइंट एट ज़ीरो, एमपीसी है पॉइंट एट ज़ीरो, एमपीसी है पॉइंट एट ज़ीरो। देख लिया बच्चे, एमपीसी कितनी है? पॉइंट एट ज़ीरो। तो अब देखो अगर आप ऐसे लगाते जाओगे तो फर्स्ट राउंड में क्या होगा? हंड्रेड करोड़ आपने इन्वेस्टमेंट करी है तो आपका डिमांड में कितना चेंज आएगा? मतलब चेंज इन वाई कितना आ जाएगा? पहले राउंड में हंड्रेड करोड़ ही आ जाएगा। पहले राउंड में तो पूरा पूरा आएगा। उसके बाद अगले राउंड में कितना आएगा? आप एटी करोड़ करोगे। फिर उसके अगले राउंड में क्या होगा? सिक्सटी फोर करोड़। उसके अगले राउंड में क्या आएगा? होता चला जाएगा। अरे पहली बार अगर हंड्रेड करोड़ मार्केट में इंजेक्ट किया तो पूरी की पूरी इनकम बढ़ेगी हंड्रेड करोड़ से, लेकिन सेकेंड राउंड से फिर कम होने लगेगा। मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ स्टडी मटेरियल में, मैं वहाँ पे चेंज कर देता हूँ, वहाँ पे मिस्टेक से एक चीज़ मैंने लिख दिया है, बच्चों में कन्फ्यूजन पैदा हो सकता है। यहाँ मैंने फर्स्ट राउंड में लिख दिया है चार सौ करोड़, नहीं ये होगा हंड्रेड करोड़, ये हंड्रेड है। आपने हंड्रेड करोड़ पैसा लगाया तो पहली बार हंड्रेड करोड़ बढ़ेगा। सेकेंड राउंड में हंड्रेड करोड़ का एमपीसी से मल्टीप्लाई करो तो एटी करोड़ बढ़ेगा। थर्ड राउंड में फिर कितना? Sixty four, and fourth round में फिफ्टी वन पॉइंट टू करोड़, ऐसे एनथ राउंड तक चलता जाएगा। और सबको अगर सम कर दोगे, समेशन कर दोगे तो हमारी इनकम कितने से बढ़ जाएगी? फाइव हंड्रेड करोड़ से बढ़ जाएगी। मानते हो? नहीं मानते? नहीं मानते क्या? बोलो ना जल्दी से। नहीं मानते तो मैं पूछ मैं पूछता हूँ आपसे, पहली बार आपने हंड्रेड करोड़ लगाया तो फर्स्ट राउंड में आपकी इनकम कितने से बढ़ी? हंड्रेड करोड़ से फर्स्ट राउंड में। सेकेंड राउंड में क्या होगा? सिक्सटी फोर करोड़ से लगेगा, इनकम कितनी बढ़ेगी? सिक्सटी फोर से। थर्ड राउंड में क्या होगा? इसका फिर एमपीसी निकालो, सॉरी एटी करोड़ से, यहाँ फिर सिक्सटी फोर करोड़, फिर यहाँ सिक्सटी फोर करोड़ से, ऐसे चलता रहेगा लॉन्ग लास्ट लास्ट तक। और ये लास्ट लास्ट तक जाओगे ना तो ये सारा का सारा चेंज क्या होगा? पाँच सौ करोड़ के आसपास आएगा। चेंज इन वाई जो होगा पाँच सौ करोड़ आएगा। चेंज इन वाई क्या आएगा? पाँच सौ करोड़। अब तुम ये देखो ना, change in Y equals to क्या होता है? Alpha into change in A bar होता है। तो चेंज इन वाई हुआ है पाँच सौ करोड़, अल्फा की वैल्यू नहीं पता है लेकिन चेंज इन ए पता है हंड्रेड करोड़। नहीं पता? बताओ किससे स्टार्ट किया था? हंड्रेड करोड़ से स्टार्ट किया था। इसका मतलब है कि अल्फा की वैल्यू क्या आ गई? मुझे इस बार तो सारे बच्चों से सुनना है, अल्फा की वैल्यू कितनी आ गई?
अरे कहने की बात है, क्यों नहीं बोलते सभी यार? अल्फ़ा की वैल्यू आ गई फाइव, अल्फ़ा की वैल्यू आ गई फाइव। अल्फ़ा क्या है? मल्टीप्लायर है। क्या ये सही वैल्यू आया? इसको चेक कर सकते हैं। मल्टीप्लायर होता क्या है? मल्टीप्लायर की वैल्यू क्या होती है? One upon one minus C, one upon one minus zero point eight zero, one upon point two zero, ये क्या आ गया? फाइव आ गया। देखो मल्टीप्लायर फाइव ही है। देखो ना, ये पॉइंट एट जीरो कहाँ से लाया? सवाल में दे रखा है पॉइंट एट जीरो, तो मल्टीप्लायर फाइव ही आएगा। तो मल्टीप्लायर दिया हुआ है तो इस तरीके से आप इन चीज़ों को एक्सप्लेन कर सकते हैं। आज की क्लास में मैंने पूरा का पूरा फोकस किस पे रखा है? मल्टीप्लायर पे रखा है। मैं कितना भी बोल दिया लेकिन मेरे दो बच्चों के अलावा कोई किसी और बच्चों की आवाज़ मुझे सुनाई नहीं पड़ी। अब मैं अगला क्वेश्चन पूछूँगा इंडिविजुअली सबसे, तब मुझे जवाब देंगे आप लोग। पहली बात बताइए, इतना कम से कम बोल दिए, हर हर कोई बच्चा बोल दीजिए कि जितनी बात मैंने अभी तक करी है वो सारी बातें हर बच्चों तक पहुंच गई कि नहीं पहुंच गई? पहुंच गई? किसकी बात कर रहे थे हम लोग? वर्किंग ऑफ मल्टीप्लायर की बात कर रहे थे। अगर एक बंदा हंड्रेड करोड़ रुपया मार्केट में इंजेक्ट करता है, मतलब इन्वेस्ट करता है, तो पहले राउंड में आपकी इनकम हंड्रेड करोड़ से बढ़ जाएगी, क्योंकि जो भी पैसा मार्केट में आप पंप करोगे वो किसी न किसी का इनकम तो होगा ही होगा, हंड्रेड करोड़ से बढ़ जाएगी। अब जिनके जिनके पॉकेट में वो हंड्रेड करोड़ गया, सारा बंदा अपने अपने एमपीसी के हिसाब से खर्च करेगा, तो सेकेंड राउंड में फिर एमपीसी बढ़ेगी, सॉरी इनकम बढ़ेगी। कैसे? इनकम इनटू एमपीसी के हिसाब से, फिर so on, third round, fourth round, fifth round चलता रहेगा। इस तरह से टोटल इनकम में जो चेंज आएगा ना, वो कुछ ज़्यादा ही चेंज आ जाएगा। और कितना आएगा ये आपके मल्टीप्लायर पर डिपेंड करता है। आइए कुछ थ्योरेटिकल बातें यहाँ पे हैं, उनको मैं आपको आपके स्टडी मटेरियल से एक्सप्लेन करता हूँ। क्या है सर देखिए, special point with respect to the multiplier in two sector model. Multiplier को टू सेक्टर मॉडल में समझने के लिए कुछ बातें मानकर चलनी होगी और कुछ स्पेशल पॉइंट आपको याद रखना पड़ेगा। तो वो कौन-कौन से स्पेशल पॉइंट है? ज़्यादातर बातें तो मैंने पहले ही आपको सिखा रखा है, लेकिन फिर भी यहाँ पे कुछ बातें मैंने सिस्टमेटिकली लिख रखा है, तो आप यहाँ समझ लीजिए। It is the it is the MPC which determines the value of the multiplier. कितनी अनोखी बात उन्होंने बताया आपको, कितनी नई बात बता दी। इनको नहीं पता है कि पिछले दो क्लास से मैं आपको समझा चुका हूँ ये चीज़। Higher the value of MPC, higher the multiplier. My God, oh my God, सब कुछ पहले से पता है। Higher the value of MPS, less the value of multiplier. यही बात पता आपको। एमपीएस की वैल्यू, अल्फा क्या है, वन अपॉन एमपीएस, ये भी जानते हैं, क्योंकि one upon one minus MPC क्या होता है, एमपीएस हो जाता है। ये भी कोई नई बात नहीं है। हाँ, एक बात नई बात है कि मल्टीप्लायर जो होता है ना, डबल एज्ड शॉर्ट होता है। डबल एज शॉर्ट क्या होता है सर? डबल एज शॉर्ट का मतलब जानते हो क्या होता है?
दो धारी तलवार, सुना हिंदी में क्या? डबल एज शॉर्ट, दो धारी तलवार। मतलब अगर बंदा पैसा मार्केट में पंप करता है, लोग पंप करते हैं, तो जितनी तेजी से जीडीपी आपका बढ़ता है, अगर बंदे पैसा मार्केट से निकालने लगे तो उतनी ही तेजी से मार्केट नीचे भी गिरता है। इससे अच्छा और बेस्ट टाइम नहीं हो सकता है इस चीज़ को समझने के लिए। आपको पिछले बार याद होगा कि हमारी जीडीपी बहुत ज़्यादा नीचे गिर गई थी, हमारी ग्रोथ रेट याद है आपको पिछले बार का? पिछले बार जब पेंडेमिक स्टार्ट हुआ था तो ग्रोथ रेट हमारी काफ़ी कम हो गई थी, काफ़ी कम, क्योंकि एक तो लोगों की इनकम पे बहुत बुरा असर पड़ा, इनकम पे असर पड़ा तो कंजम्पशन पे असर पड़ा, और अगर कुछ लोगों की इनकम थी भी तो वो खर्च करने से बच रहे थे, बुरे वक्त के लिए पैसा बचा रहे थे, तो ओवरऑल मार्केट में क्या हो गई थी, एग्रीगेट डिमांड धड़ाम से गिर गए थे, प्रोडक्शन रुक गई थी, सारे लेबरर्स की नौकरियाँ छूटने लगी थी, लोग अपने अपने घर जाने लगे थे, पूरा अफरा तफरी का माहौल था, पूरा हौच पौच, पूरा जीडीपी का ऐसी तैसी हो गई थी, याद होगा। फिर बड़े मुश्किल से संभला, सुधार हुआ, अभी भी सुधार के प्रोसेस में है, लेकिन 100 परसेंट अभी भी सुधार नहीं हो पाया। जब तक ये पेंडेमिक रहेगा 100 परसेंट सुधारने की आप उम्मीद कैसे कर सकते हो? अब हम लोग अपनी ऑफलाइन क्लासेस में पढ़ाते थे, इस पेंडेमिक वजह से ऑफलाइन क्लासेस बंद है। अब ऑफलाइन क्लासेस बंद है तो कुछ बच्चे ऐसे ज़रूर होते होंगे जो ऑफलाइन ही पढ़ना पढ़ना पसंद करते होंगे, वो पढ़ने नहीं आते, तो उतनी इनकम तो हमारी भी कम होगी। एग्जाम्पल ले लो तो उतनी इनकम हमारी कम कम होगी तो हमारी कंजम्पशन भी कम होगी, एग्रीगेट डिमांड भी कम होगी, अल्टीमेटली जीडीपी भी कम होगा। और मेरे को इंटीग्रेट कर दो हिंदुस्तान के सारे वर्किंग बंदों से, तो सोचो कितनी इनकम कम हुई। ऑफकोर्स प्राइवेट सेक्टर्स में काम करने वाले लोग दो तरह से डिवाइड हो चुके हैं। प्राइवेट सेक्टर्स में कुछ सेक्टर्स ऐसे हैं जहां इनकम की तो बाहर लग गई है, खासकर जो मेडिकल सेक्टर्स है, मेडिसिन जुड़े हुए लोग हैं, खासकर जो एसेंशियल कमोडिटी से जुड़े हुए लोग हैं, क्योंकि चाहे पेंडेमिक हो कि कुछ भी हो, एसेंशियल कमोडिटी सबको चाहिए, मेडिसिन सबको चाहिए, कपड़े सबको चाहिए, कुछ कुछ बातें तो सबको चाहिए। लेकिन जो चीज़ थोड़ा सा लोगों के शौक का चीज़ था, घूमने फिरने का चीज़ था, गाड़ी घोड़ा था, गाड़ी में तो हालांकि ज़्यादा कम नहीं आया, लेकिन जैसे लोग बाहर घूमने आते थे, कोई लोग टूरिज्म पे जाते थे, कोई रिलीजियस टूरिज्म पे जाते थे, कोई फॉरेन कंट्रीज घूमने आते थे, कहीं भी जाते थे, बाहर से लोग हमारे यहाँ घूमने आते थे। हमारी स्कूल्स बंद हो गई, कॉलेजेस बंद हो गए, स्कूल की ट्रांसपोर्ट सिस्टम ठप पड़ गई। आपको क्या बताना, आपको सब कुछ तो बताइए। कितने सारे सेक्टर्स उठ के खड़ा नहीं हो पा रहे हैं और बर्बाद हो चुके हैं, खत्म हो चुके हैं। क्या वो जीडीपी में कंट्रीब्यूट नहीं करते थे? करते थे, ऑफकोर्स करते थे। तो देखा आपने क्या कितनी हमारी इकोनॉमी की ग्रोथ रेट चल रही थी, कितना अच्छा ग्रोथ स्टोरी था, पूरा दुनिया में चल रहा था, लेकिन एक छोटी सी इनविजिबल वायरस ने दुनिया को तबाह कर दिया। और देखो क्या हो गया, हमारी ग्रोथ रेट कितनी धड़ाम से गिर गई, क्योंकि हमारा इन्वेस्टमेंट कम हो गया, कंजम्पशन कम हो गया। तो ये जो मल्टीप्लायर होता है ना, ये डबल एज्ड सोर्ड होता है। जब आपका चलेगा तो पता नहीं इकॉनमी कहाँ पहुंच जाएगा, और जब गिरेगा तो उतनी तेजी से नीचे से गिरेगा। मुझे विश्वास है कि आप समझ गए। क्या बोलते हो, समझ गए?
यस सर उसके बाद एन इंक्रीज इन एक छोटी सी बात और बात करता हूँ, देखता हूँ कि कौन कौन सा बच्चा मुझे जवाब नहीं देना चाह रहा है। भूमिका समझ गई, करिश्मा करिश्मा की आवाज़ मुझे सुनना है एक बार, करिश्मा जल्दी बोलो। आप समझ पा रहे हो? यस सर अब मुझे याद रहेगा आपकी आवाज़ अब। साहिल का सुन रहा हूँ मैं, सिमरन सिमरन है क्लास में? ज़रूर होंगी शायद। अभी मैंने एक बच्चे से पूछने के लिए स्टार्ट किया कि अभी जस्ट एक बच्चा निकल गया। निकल गया। एनीवे आप लोग बोलते रहिए। तो ये डबल एज शॉट होता है। ये आपको स्टडी मटेरियल आपके सामने होगा और ये सब बातें वहाँ पे ऑलरेडी एक्सप्लेन्ड होगी। ठीक है? This is the forward action of the multiplier जब जीडीपी हमारा बढ़ता है तो forward action of the multiplier similarly a decrease in autonomous spending अगर ऑटोनोमस SPENDING डिक्रीज करेगा तो हमारा क्या होगा? अल्टीमेटली जीडीपी भी कम होगा। This is called backward action of the multiplier ये इतनी बड़ी बात नहीं, आप समझ गए। The larger the increase in change in A bar अगर ऑटोनोमस में ज़्यादा चेंज होगा तो उसी हिसाब से हमारी इनकम में भी चेंज होगी। अब जीडीपी कॉन्सेप्ट को समझने के लिए कुछ एजम्पशंस भी याद रखने पड़ेंगे। एजम्पशंस का मतलब आप छोटे क्लासेस से एलेवेंथ क्लास से समझ रहे होंगे। एजम्पशंस हम उन चीज़ों को मानते हैं जो चीज़ पॉसिबल नहीं होता है। हम कहते हैं उसको मान के चलो। एक्चुअली वो होता नहीं है, लेकिन उसको मान लेते हैं। क्योंकि जो कॉन्सेप्ट आपको मल्टीप्लायर का हम सिखा रहे हैं, ये मल्टीप्लायर कॉन्सेप्ट आप तभी सीख सकते हैं जब इन सब चीज़ों को आप एज्यूम करेंगे कि ऐसा है, तभी मान पाएँगे आप। In the light of this assumptions आप मल्टीप्लायर थ्योरी को पढ़ सकते हैं। तो कौन कौन से एजम्पशंस हैं? MPC is assumed to remain constant during the process of income generation. MPC को कांस्टेंट मान लिया गया, जबकि प्रैक्टिकली एमपीसी कांस्टेंट नहीं होता है, लेकिन for the sake of simplicity MPC को कांस्टेंट मान लिया गया है। एमपीसी कांस्टेंट है। एक्सेस और अनयूटिलाइज कैपेसिटी ये तो मैं बता चुका हूँ। कब बताया सर? अरे बाबा, जब मैं क्लासिकल एंड कीनेशियन में डिफरेंस करवा रहा था, उसी वक्त भी कहा था मैंने कि कीनेशियन इकोनॉमिक्स जो है, इकोनॉमी जो वो शॉर्ट रन की है और शॉर्ट रन में हमारी फुल कैपेसिटी यूटिलाइज नहीं होती है, कैपेसिटी खाली रहती है। मैंने कई बार कहा, अगर आप यहाँ पे बोलोगे सर आपने पहले नहीं बता रखा तो मैं बहुत ज़्यादा परेशान हो जाऊँगा। बता रहा बता रखा तो एक पूरी क्लास मैंने डिस्कस करी थी कि हमारा शॉर्ट रन इकोनॉमिक्स में फुल कैपेसिटी कभी यूटिलाइज नहीं होता है। उसके बाद आपका there is one time increase in autonomous spending. आप मान कर चलो कि हमारी ऑटोनोमस SPENDING में एक बार चेंज हुआ है, जबकि ऐसा होता नहीं है, हर रोज हर मिनट पे चेंज होता है। लेकिन मल्टीप्लायर थ्योरी को समझने के लिए आपको वो चीज़ कांस्टेंट मान लो कि एक ही बार चेंज हुआ है। It is two sector economy, two sector ही मान लो, गवर्नमेंट सेक्टर को और उसको छोड़ दो भाई। No dynamic changes taking place in economy, जबकि ऐसा होता नहीं है। इकोनॉमी में हर रोज हर मिनट चेंज होता है, लेकिन ये कह रहा है कि मान लो कि कोई डायनेमिक चेंज नहीं हो रहा है, लेबर सप्लाई रॉ मटेरियल ये सब जो है ना रिमेन अनचेंज्ड।
जबकि ये सब का भी क्वांटिटी हमेशा, टेक्नोलॉजी हमेशा चेंज होता है, लेकिन ये कह रहा है कि मान कर चलो कि अभी ये सब कांस्टेंट है। अगर ये सब चीज़ मान के चलोगे तभी आप एमपीसी, तभी आप मल्टीप्लायर कॉन्सेप्ट को समझ पाओगे। There exist an involuntary unemployment economy. Involuntary मतलब अनएम्प्लॉयमेंट तो है ही है, कुछ ऐसे अनएम्प्लॉयमेंट है जो लोग चाह करके भी काम नहीं करना चाहते, बैठे हुए, इनवॉलेंट्री अनएम्प्लॉयमेंट इकोनॉमी। तो ये सारे एजम्पशंस भी आपको ध्यान में रखने पड़ेंगे मल्टीप्लायर थ्योरी के लिए। न्यूमेरिकल ज़्यादातर एग्जाम में आता है, इसलिए मैं न्यूमेरिकल पे ज़्यादा कंसंट्रेट करता हूँ, लेकिन अगर थ्योरी आपको जानना हो तो मैं स्टडी मटेरियल आप तक तो पहुँचाऊंगा ही पहुँचाऊंगा, चिंता मत करना। ग्राफिकल डेरिवेशन ऑफ मल्टीप्लायर, ये बात मैं आपको समझा चुका हूँ, ये पहले ही समझा दिया था, याद है आपको? बोलो ना, सच बोलो, ये समझा दिया ना आपको ये कॉन्सेप्ट? यस सर, ये लाइन आपको समझा चुका हूँ, ये बातें, ये चीज़ मैंने आपको समझा रखा है, ये लाइन और ये इक्वल है, ये समझा दिया, ये 45 डिग्री एंगल है, समझा दिया आपको, ठीक है sir. Another way to describe the multiplier, ये भी समझा चुका हूँ, ये कुछ नहीं, ये चीज़ है, समझा चुका हूँ आपको। पैराडॉक्स ऑफ थ्रिफ्ट, आइए थोड़ा इसके बारे में बात करते हैं। तो सर क्या अब कुछ बातें थ्योरेटिकल होगी? ऑफ कोर्स थ्योरेटिकल होगी, नेक्स्ट क्लास से कुछ ग्राफिकल और कुछ और डेरिवेशन होगा। पैराडॉक्स ऑफ थ्रिफ्ट का मतलब क्या होता है समझिए। थ्रिफ्ट का मतलब आप क्या समझते हैं, बोलो ना, बता सकते हो क्या? पढ़ के बताया कि पहले से पता था आपको? पता था, बहुत अच्छी बात। थ्रिफ्ट का मतलब होता है सेविंग्स। सेविंग्स, आप बताइए आपको क्या लगता है, एक इंसान पैसा कमाए और उस पैसे को सेव करे तो क्या ये इकोनॉमी के लिए अच्छी बात है या बुरी बात है, या उस बंदे के लिए अच्छी बात है बुरी बात है? एक बच्चे ने मुझे आंसर दिया कि अगर वो बंदा कमाएगा और बैंक में सेव करेगा, ठीक है ना, तो अच्छी बात है। बैंक में सेविंग भी दो तरह का होता है यार, एक होता है आपकी, आपकी सेविंग अकाउंट में जमा कर दिया आपने, एक होता है करंट अकाउंट में जमा किया, ये सॉरी फिक्स डिपॉजिट में जमा किया, एफडी में। अगर आपने सेविंग अकाउंट में जमा किया तो, तो इसका मतलब बैंक वाला उस पैसे को ज़्यादा फ्रीली यूज़ नहीं कर पाता, पता नहीं पता आपको ये चीज़। अगर आप एफडी में करते हो तो ज़्यादा लंबे समय तक ले करते हो तो मार्केट में इन्वेस्टमेंट में चला जाता है। लेकिन छोड़ो उन बातों को, मुझे ये बताओ कि अगर एक बंदा सेविंग के मोड पे चला गया, दो बंदा चला गया, तीन बच्चा बंदा चला गया, ठीक है, लेकिन सारे बंदे अगर सेविंग मोड पे चला जाए तो क्या ये इकोनॉमी के लिए सही बात है? मैं ज़्यादा पहले नहीं बुझाऊंगा, मैं इसी सिचुएशन का फ़ायदा उठा के समझाऊंगा। अभी कोरोना वायरस के पीरियड में क्या हुआ, एक तो लोगों की इनकम गिरी और जो भी इनकम बची सारे लोग किस मोड में चले गए, सेविंग मोड में। अगर कोरोना वायरस के पीरियड में अगर पिछले महीने, पिछले साल, कुछ दो चार पाँच महीना पहले आप अपने पापा से कहते ये ला दो वो ला दो, तो वो कहते रुक जाओ, अभी मत ज़्यादा खर्च करो, अभी काम चलाओ, सिर्फ मेन मेन खर्च करो, पैसे मत उड़ाओ, बुरे वक्त के लिए बचा के रखो।
जो और सब नॉर्मल टाइम पे वो आपकी बात मान जाते थे, वो इस टाइम पे आपकी बात मानने से मना कर रहे हैं। इवन आप खुद भी उनको ज़्यादा प्रेशर नहीं डाल रहे। ठीक है यार, चलो ना, कोई बात नहीं, खाना पीना चल रहा है, दवा दारू चल रहा है, कुछ नहीं चलने दो यार, ज़िंदगी कटने दो, जब पेंडेमिक निकलेगा फिर पैसे आएँगे फिर खर्च करेंगे। सबने क्या किया, सब सेविंग मोड पे चले गए। और अगर सारे लोग सेविंग मोड पे चले गए तो सेविंग को क्या कहा गया है, सेविंग को अल्टीमेटली लीकेज माना गया है। पता नहीं पता आपको सेविंग क्या माना गया, लीकेज। आपने आपने सर्कुलर फ्लो में पढ़ा होगा, सेविंग लीकेज होता है। सेविंग में पैसा निकल गया बाहर, और पैसा अगर निकल गया तो अल्टीमेटली इकोनॉमी भी सर्कुलरली क्या होगा, देखो ऐसे ऐसे करके नीचे आएगा, नीचे आएगा। तो जब आप एक बार सेव किए सारे बंदे तो इकोनॉमी नीचे आएगा, इनकम नीचे आएगा, इनकम नीचे आएगा। इनकम अगर नीचे आता गया तो सेकेंड राउंड में आप सब लोगों की इनकम भी कम हो जाएगी। हर लोग अगर सेविंग मोड पे चला गया तो अल्टीमेटली ओवरऑल जीडीपी कम होगी, तो ओवरऑल हर इंसान की इनकम भी क्या होगी, कम हो जाएगी। और हर इंसान की इनकम कम हो गई तो लास्टली हर इनका इंसान की सेविंग भी क्या होगी, कम हो जाएगी। तो अगर आप सेविंग ज़्यादा करोगे, अगर मार्केट में सारे लोग सेविंग के मोड पे चले गए हैं तो जान लो आने वाले कुछ महीनों में और कुछ सालों में आपकी इनकम इतनी गिर जाएगी कि आप सेविंग के लायक बचोगे ही नहीं। मतलब सेविंग कर रहे थे, हमारी इनकम ही घट गई, अल्टीमेटली हमारी सेविंग ही घट गई। तो इसी को बोलते हैं पैराडॉक्स ऑफ थ्रिफ्ट। आप देखो ना, मैं तीन तरह की सोसाइटी की बात आपको समझाता हूँ एग्जांपल देके। इंडिया की बात कर लो, दिल्ली है, ठीक है, पटना ले लो, हम लोग हम चूंकि बिहार से हैं इसलिए पटना का एग्जाम्पल देना मेरे लिए ज़्यादा अच्छा लगता है। वैसे मेरे को बहुत साल हो गए पटना या बिहार से दिल्ली वापस आया, दिल्ली आए हुए ट्वेंटी फोर ईयर्स अराउंड हो गए, लेकिन फिर भी जहाँ से हम हैं वो हमेशा याद रहता है मुझे, कभी भूल नहीं सकते, इंपॉसिबल है। तो पटना एग्जाम्पल लिया। तीसरा मैं अपने ही किसी स्मॉल टाउन का एग्जाम्पल ले लेता हूँ। चलो मेरा डिस्ट्रिक्ट पड़ता है सुपौल डिस्ट्रिक्ट पड़ता है, सुपौल डिस्ट्रिक्ट, चलो इसी बहाने में सुपौल को ही पॉपुलर कर देता हूँ। तो चलो मैंने देखो तीन एग्जाम्पल लिया, एक दिल्ली जहाँ मैं रह रहा हूँ, एक पटना जो स्टेट कैपिटल है, तीसरा डिस्ट्रिक्ट सुपौल ले लिया। चलो एक मैं अपने गाँव का भी नाम ले लेता हूँ, मेरा गाँव है मोतीपुर, उसका भी नाम ले लेता हूँ। ये चार जगह पे कंजम्पशन पैटर्न अगर तुम इंसान का देखोगे ना तो अलग अलग है। दिल्ली में क्या कंजम्पशन पैटर्न है, लोग सौ रुपये कमाता है, दो सौ रुपये खर्च करता है, ये दिल्ली का कंजम्पशन पैटर्न है। जितना कमाता है मजे करता है, कोई दिक्कत नहीं, खूब कमाता है खूब खर्च करता है। पटना में सौ रुपये कमाता है, सत्तर पचहत्तर रुपये वहाँ भी खर्च कर देता है, वहाँ भी स्टैंडर्ड लिविंग ठीक ठाक ही है। अगर सुपौल चले जाओ मेरे होम डिस्ट्रिक्ट में तो वहाँ सौ रुपये कमाता है तो बीस रुपये खर्च करता है, एटी रुपये बचा लेता है। मेरे गाँव में चला जाओ सौ रुपये कमाता है तो दो सौ रुपये बचाता है, खर्च ही नहीं करेगा वो। नहीं बात समझे? मतलब खर्च करने की टेंडेंसी ही खत्म। अगर किसी गाँव के लोगों से मिलोगे तो वो बस एसेंशियल कमोडिटी पे खर्च करते हैं, फालतू उनसे खर्च तुम करवा नहीं सकते, इम्पॉसिबल है।
अब तुम देखो, लेकिन गाँव के लोग क्या समझते हैं, जो हमारे गाँव के लोग क्या समझते हैं कि जितना हम बचाएँगे उतनी हमारी इनकम बढ़ जाएगी। जबकि प्रैक्टिकल बात क्या है कि उनकी इनकम उतनी नहीं है जितनी दिल्ली वालों की इनकम है। उनकी इनकम उतनी नहीं है, उन्होंने सेविंग खूब किया है लेकिन फिर भी इनकम नहीं है। और दिल्ली में खर्च खूब हुआ लेकिन फिर भी इनकम है। ओवरऑल दिल्ली मार्केट को तो वो कितना डेवलप्ड है। मैं इकोनॉमी के सेंस में बोल रहा हूँ, अगर आप पॉल्यूशन की सेंस की बात करो तो वो इकोनॉमिक पॉइंट नहीं है, उसको बाद में बात करेंगे। अदरवाइज कितना डेवलप है, कितनी इनकम है, कितने सारे लोग दिल्ली आते हैं और कमाते हैं और सर्वाइव करते हैं। हमारे गाँव में कोई चला जाएगा सर्वाइव ही नहीं कर पाएगा। दिल्ली में कोई खाली हाथ भी आता है तो सर्वाइव कर जाता है, क्योंकि वो इस यहाँ के सिस्टम का पार्ट बन जाता है। तो मैंने क्या देखा, ये चारों मार्केट में जो चेंजेस था, डिफरेंसेस था, वहाँ के लिविंग स्टैंड में, वहाँ के इनकम में, इनकम में सॉरी, उसका वजह क्या था, लोगों का मेंटालिटी, उस इकोनॉमी में रहने वाले लोगों की मेंटालिटी, लोग ज़्यादा सेविंग करते हैं। मैं आपको एक छोटा एग्जांपल दूं, क्योंकि आज चूंकि बात होने लगी है तो मैं उससे मैं आपको कुछ नया टॉपिक पढ़ाऊंगा भी नहीं, इसलिए मैं एग्जांपल दे देता हूँ। मेरे गांव में अगर मान लो मेरे दादा के पास अगर मान लो पचास बीघा जमीन था, हमारे यहाँ बीघा बोलते हैं, उन दादा के मान लो चार बच्चे थे, तो वो ज़मीन क्या हो गया, चारों में बट गए। दादा ने उस ज़मीन में से थोड़ा सा बेच करके कुछ बिजनेस स्टार्ट नहीं किया, बस उसको संभाल के रखा, उनको बच्चों में बांट दिया, उन बच्चों से उनके बच्चों में बट गया, उनके बच्चों से उनके बच्चों में बट गया। आज हो सकता है कि इस नए जनरेशन तक आते आते पर पर्सन वो ज़मीन दो तीन बीघा हो गया होगा, घटते घटते। ऐसा हर गांव की कहानी है। लेकिन किसी भी जनरेशन ने उसमें से कुछ ज़मीन निकाल करके बिजनेस एस्टैब्लिश नहीं किया। अगर बिजनेस एस्टैब्लिश किया होता तो बिजनेस कई फोल्ड बढ़ चुका होता, लेकिन ज़मीन अल्टीमेटली क्या हुआ, घटता चला गया। तो ये कहानी होती है कि कहाँ पे लोग कितना खर्च करता है और कहाँ पे लोग कितना सेविंग करता है। सेविंग अल्टीमेटली लार्ज स्केल पे फायदेमंद नहीं होता है। अब मैं कोई कहानी नहीं बताऊंगा, अब वापस मुड़ता हूँ। पैराडॉक्स थ्रिफ्ट की यही कहानी है, मैं इसका एक न्यूमेरिकल देके भी समझाऊंगा। देखिए, द टर्म थ्रिफ्ट मीन्स क्या हो गया, सेविंग। पैराडॉक्स ऑफ थ्रिफ्ट, आप लोग सभी क्लास में हैं या सो गए? क्लास में है। The paradox of thrift shows paradox of thrift shows an attempt by an economy as a whole to save more. अगर पूरी इकोनॉमी ज़्यादा सेव करेगी तो अल्टीमेटली रिजल्ट लोअर सेविंग, बाद में सेविंग क्या हो जाएगी, कम ही हो जाएगी बढ़ने के बजाय, बढ़ने के बजाय सेविंग कम हो जाएगी। अगर सारे लोग ज़्यादा सेविंग करेंगे तो अल्टीमेटली सेविंग कम हो जाएगी। आप इसको पढ़ लीजिए खुद से, मैं इस पर एक एग्जाम्पल देकर करवा, करवाता हूँ तो आपको समझ में आएगा। ये एग्जाम्पल देखते हैं, न्यूमेरिकल देखते हैं फिर समझते हैं। हेडिंग लिखिए, पैराडॉक्स ऑफ थ्रिफ्ट।
एक एग्जाम्पल लिखिए मेरे साथ साथ, आप लोग भी लिखिए। सेविंग दे रखा है आपको minus five zero plus zero point five zero Y और इन्वेस्टमेंट दे रखा है twenty five plus zero point five zero two five Y, sorry zero point two five Y. ये सेविंग फंक्शन है और ये आपकी इन्वेस्टमेंट फंक्शन है। अब आप बताइए कि एट इक्विलिब्रियम पॉइंट क्या होता है? बोलते जो बच्चों मेरे साथ साथ बोलो। सेविंग इक्वल्स टू इन्वेस्टमेंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में भी आ सकता है कि proof paradox of thrift, proof करके बताओ। इसका मतलब है minus fifty plus zero point five zero Y equals to twenty five plus zero point two five Y हो सकता है। वाई को एक साथ कर लीजिए, zero point five zero Y plus zero point plus zero point two five Y equals to twenty five अब प्लस फिफ्टी, ये हो गया point seven five, I am sorry ये माइनस होगा ना या माइनस साइन होगा, माइनस साइन होगा ना, point two five Y equals to हो गया सेवेंटी फाइव, तो वाई इक्वस टू क्या हो गया seventy five by point two five, बताओ कितना आएगा, ये आ गया आपको थ्री हंड्रेड। मतलब वाई यहाँ पे क्या है, इक्विलिब्रियम इनकम है, स्टार से डिनोट करते हैं। आप सब लोग लिखिए इस चीज़ को, सब लोग लिखिए, सब लोग लिखिए। वाई इक्वस टू हो गया थ्री हंड्रेड, मतलब जब सेविंग फंक्शन आपका इस तरह दिया हुआ था तो वाई थ्री हंड्रेड हो गया, राइट। अब ये सवाल कहता है मान लो हर बंदा क्या करता है ट्वेंटी फाइव और ज़्यादा सेविंग करता है, समझिए हर बंदा क्या करता है, अब देखिए यहाँ चेंज कर रहा हूँ कि every person, person increases their saving by what twenty five, every individual increase saving by Increases their saving by rupees twenty five. हर लोगों ने क्या किया, पच्चीस रुपये से अपनी सेविंग बढ़ा दी, पच्चीस रुपये सेविंग बढ़ा दी। इसका मतलब क्या हुआ, मैं एक बार सेविंग फंक्शन बना के दिखाता हूँ आपको। पहले वाला बंदा ही था ना, उसकी सेविंग कर्व ये थी S equals to minus five zero plus बोलो ना पॉइंट फाइव वाई। अब बंदा क्या कर रहा है, वो पच्चीस रुपये और सेव कर रहा है, हर बंदा पच्चीस रुपये और सेव कर रहा है। इसका मतलब क्या हुआ, अब जो सेविंग फंक्शन होगा वो ये होगा माइनस फिफ्टी अब प्लस ट्वेंटी फाइव अब प्लस पॉइंट फाइव वाई। मानते नहीं मानते हो? हर बंदा पच्चीस रुपया ज़्यादा सेव करने लगा, इसका मतलब माइनस फिफ्टी अब प्लस टू फाइव अब प्लस पॉइंट फाइव वाई, इसका मतलब ये हो जाएगा माइनस ट्वेंटी फाइव अब प्लस पॉइंट फाइव वाई। मानते हो? मानते मानते बोलो ना। यस सर। इसका मतलब अब जो ये, ये कर्व होगा ये यहाँ से जाएगा, अब ये कर्व यहाँ से जाएगा, यहाँ से देखो ये एस कर्व क्या हो जाएगा, माइनस ट्वेंटी फाइव अब प्लस पॉइंट फाइव वाई हो जाएगा। तो अब सर सेविंग कर्व क्या हो गया, सेविंग ये हो गया, और इन्वेस्टमेंट में कोई चेंज तो हुआ नहीं। इन्वेस्टमेंट क्या था, twenty five plus zero point two five Y. इस केस में इक्विलिब्रियम क्या होगा, एट इक्विलिब्रियम पॉइंट बताओ, इनकम क्या होगी, एस इक्वल्स टू आई, नहीं होगी बताओ क्या होगी, एस इक्वल्स टू आई। तो बताइए minus twenty five plus point five Y equals to twenty five plus zero point two five Y. पता वाई की वैल्यू क्या आएगी, बोलो क्या आएगी, टू हंड्रेड आएगी वाई की वैल्यू। अब आप देखो जब वाई आपका थ्री हंड्रेड था और जब वाई आपका टू हंड्रेड हो गया तो यहाँ पे सेविंग कितनी थी, minus fifty plus minus fifty plus point five into three hundred, minus fifty plus point five into three hundred, क्योंकि सेविंग फंक्शन क्या था, minus fifteen plus point five Y था, ये वाई है ना वाई, तो क्या हो गया माइनस फिफ्टी अब प्लस कितना एक सौ पचास। ये सेविंग थी कितनी आपकी, सौ रुपये की सेविंग थी। अगर इनकम दो सौ हो गया तो सेविंग क्या होगी अब, minus fifty plus point five माइनस फिफ्टी नहीं होगा, माइनस ट्वेंटी फाइव होगा अभी आपकी। अब plus point five zero into what two hundred, तो ये क्या हो गया? माइनस ट्वेंटी फाइव प्लस कितना हो गया? हंड्रेड ना, हंड्रेड। तो minus twenty five plus hundred क्या हो जाएगा? सेवेंटी फाइव। आपने क्या देखा, जब आपकी इनकम थ्री हंड्रेड थी तो सेविंग आपकी हंड्रेड थी, अब आपकी सेविंग कितनी हो गई है? सेवेंटी फाइव हो गई है। मान गए? अल्टीमेटली क्या हो गया, अगर आप सेविंग करने की, ऐसा क्यों हुआ, आपकी सेविंग घट क्यों गई? अगर हर बंदा सेविंग करने के मोड में जाएगा तो अल्टीमेटली पूरी इकोनॉमी जीडीपी लूज कर जाएगी, थ्री हंड्रेड से टू हंड्रेड हो गई, और जब जीडीपी लूज करी, इनकम लूज हो गई, तो हर बंदे की ओवरऑल सेविंग क्या होगी, कम हो जाएगी। और ये जो आफत मोल लिया आपने, ये अल्टीमेटली जो आपकी सेविंग कम हुई है, ये सेविंग कम होने के पीछे का मतलब म-, म-, वजह क्या था? ये इसका वजह आप खुद थे। आप क्यों थे? क्योंकि आपने सेविंग बढ़ाई, सेविंग बढ़ाई तो सेविंग कम हो गई। हमने अगर सेविंग बढ़ाई, सेविंग इंक्रीज करी, तो आगे चल के, आगे चल के, आगे चल के सेविंग क्या हो गई, कम हो गई। सेविंग बढ़ाई तो सेविंग कम हो गई। इसी को क्या बोलते हैं बताओ, इसी को क्या बोलते हैं? पैराडॉक्स ऑफ थ्रिफ्ट बोलते हैं। इसी को पैराडॉक्स ऑफ थ्रिफ्ट बोलते हैं कि सेविंग बढ़ाई तो सेविंग कम हो गई। हर बंदा अगर सेविंग के मोड पे चला गया, हर बंदा अगर सेविंग के मोड पे चला गया तो अल्टीमेटली हमारा सेविंग क्या हो गया, कम हो गया। इसलिए इसको बोलते हैं सेविंग बढ़ाना, तो सेविंग अपने आप लास्टली क्या होगा, कम हो जाएगा। इस एग्जाम्पल के साथ ये सारा स्टडी मटेरियल आपको मिलेगा। कैसे मिलेगा, क्या मिलेगा, मैं थोड़ा सा एक दो बच्चों का ईमेल आईडी मेरे पास आ चुका है, लेकिन मैंने उनको भेजा नहीं, अभी मैं भेज दूंगा बहुत जल्दी से। अब एक नया टॉपिक स्टार्ट होता है, introduction of government sector in the model. ठीक है ना, introduction of government sector in the model. आपको सर आपने ऑलरेडी तो गवर्नमेंट सेक्टर को इंट्रोड्यूस कर दिया था, लेकिन मल्टीप्लायर थ्योरी में देखो, इंट्रोडक्शन ऑफ गवर्नमेंट सेक्टर, ये मैं गवर्नमेंट सेक्टर इंट्रोड्यूस कर रहा हूँ मल्टीप्लायर थ्योरी की, खासकर किस केस में, मल्टीप्लायर में, मल्टीप्लायर थ्योरी में खासकर मैं इसको इंट्रोड्यूस कर रहा हूँ। क्या फर्क पड़ेगा सर गवर्नमेंट को इंट्रोड्यूस कर लोगे तो? फर्क पड़ेगा। कुछ बच्चों ने मुझसे कुछ कहा है, सर आवाज़ नहीं आ रही। सिमरन को आवाज़ क्यों नहीं जा रही जब सबको जा रही है तो? मैं क्या कहूँ बताओ, सबको आवाज़ जा रही है तो उसको क्यों नहीं जा रही है? Anyway, introduction of government sector.
अच्छा अब देखा है, मुझे चैट देखने की आदत नहीं लगी हुई है ना, इसलिए प्रॉब्लम हो गया है। अच्छा मैं समझ गया कि चैट आया, इसका मतलब है कि ये जो ग्रीन ग्रीन पट्टी है ना, ये पूरी फ़ाइल जाती है। अब मैं समझा, राइट राइट, अब मैं चैट देख लिया करूँगा। Introduction of government sector. Sir government sector तो आपने इंट्रोड्यूस कर लिया था, बस अब फ़र्क क्या करने होने वाला है इस केस में देखना। जो मैंने टैक्स अभी तक बताया था वो टैक्स क्या था? वो टैक्स आपका ऑटोनोमस था, वो टी ए बार था, याद है? और जब टैक्स ऑटोनोमस था तो वो ओवरऑल ए बार का पार्ट हो गया था, इसका पार्ट हो गया था। अब जो मैं बात करूँगा वो टैक्स होगा वेरिएबल। वेरिएबल से सर आपका क्या मतलब है कहने का? वेरिएबल से मतलब कहने का मतलब ये है कि अब आपका टैक्स होगा टी वाई, टैक्स होगा टी वाई। अगर टैक्स टी वाई होगा, अगर टैक्स टी वाई होगा तो मैं आपको सोचने के लिए छोड़ जाता हूं यहाँ पे। अगर टैक्स टी वाई होगा तो यहाँ पे टैक्स कभी भी ऑटोनोमस ए बार का पार्ट नहीं हो सकता है। यहाँ पे tax can not be the part of A bar, यहाँ पे टैक्स ए बार का पार्ट नहीं होगा, बल्कि जो स्मॉल टी है जिसको हम टैक्स रेट बोलते हैं, ये होगा पार्ट ऑफ मल्टीप्लायर। अब मैं जानता हूं कि जब मैं कुछ लिखता हूं कोई कॉम्प्लिकेट बात ना लास्ट में लिखता हूं तो निश्चित रूप से मैं इसलिए लिखता हूं कि इसकी बातें कब होगी, नेक्स्ट क्लास में होगी। सर आपने जो बोला है ना इतना देर तक, सिर्फ इतना ही बात समझ में आया कि अगर टैक्स ऑटोनोमस है तो वो ए बार का पार्ट होगा। ये इसलिए समझ में आया क्योंकि आपने समझा रखा है बहुत पहले से ही। लेकिन जब टैक्स वेरिएबल होगा तो ये small T is the part of multiplier. ये बात तो समझ में नहीं आया। मैं कैसे कहूँ कि आपको समझ में आ जाएगा, क्योंकि मैं समझाना चाहता ही नहीं हूँ। मैं सिर्फ अगली क्लास का एक पॉइंट तैयार कर रहा हूँ कि अगली क्लास में मैं क्लास कहाँ से स्टार्ट करूँगा, यहीं से स्टार्ट करूँगा। अगली क्लास में मैं बात यहीं से करूँगा, तो आप लिख लीजिए, यहीं से बात करूँगा। और उसके बाद एक चीज़ और करूँगा अगली क्लास में कि मैंने कहा था कि आपके एग्रीगेट डिमांड में जो चेंज आएगा वो चेंज आने का दो वजह होता है, एक ए बार वजह होता है और दूसरा होता है सी। ये सी के वजह से भी क्या चेंज आएगा इसके बारे में बात होगी, लेकिन ये सब बातें आज की क्लास में नहीं हो सकती है। हम अगली क्लास जब मिलेंगे तो अपने डिस्कशंस को आगे ले जाएंगे। सी की वजह से एग्रीगेट डिमांड में क्या चेंज आएगा और ये जब टैक्स वेरिएबल होगा तो इसके वजह से क्या फ़र्क आएगा, इन सब बारे में बात करेंगे। लेकिन आज के लिए बस इतना ही। अगली क्लास में फिर मिलेंगे। God bless you all, take care, bye bye and see you.